हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. अब एक नई परेशानी, एक नई आफत है और लोगों को बड़ा कन्फ्यूज़न है, लोग बड़े फियर में हैं, परेशान हैं। यदि आपने अभी तक मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, आई कैन बेल हिट करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। और हम एक साइंटिफिक जो क्लिनिकल प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करते हैं, आपको health education देते हैं और हम ये कोशिश करते हैं कि हम प्रोटोकॉल को मैक्सिमम फॉलो करें और आपको नॉर्मल साइंटिफिक जो नॉलेज है वो सिंपल वर्ड्स में आप तक पहुंचाएं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। तो हवा में वायरस है, आजकल ये बात बहुत कॉमन सी बात हो गई है कि हवा में भी वायरस है, हवा के थ्रू वायरस फैल रहा है, वो ड्रॉपलेट हो गया है। तो इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं बहुत सारे लोग फेस कर रहे हैं। और मैंने देखा है कि जब से ये नया म्यूटेशन हुआ है, दोबारा से ये प्रॉब्लम्स आई है, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा फियर में हैं, स्ट्रेस में हैं, उनकी स्लीप की क्वालिटी, उनको डे टू डे लाइफ की क्वालिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस के अंदर आ गए हैं, वो डिप्रेस्ड हैं, परेशान हैं और एक मल्टीपल कन्फ्यूज़न और फियर के साथ वो जी रहे हैं, जो कि उनकी इम्यूनिटी के लिए और हेल्थ के लिए बहुत अच्छी बात नहीं है। तो उसको समझना बहुत ज़रूरी है और समझने के बाद वो प्रोटोकॉल के अंदर यानी आपको अपने बिहेवियर में लाना बहुत ज़रूरी है। हवा में वायरस वाली जो बात है वो ठीक है, लेकिन अब हमें इसको समझने की कोशिश करेंगे कि हवा में वायरस होने का मतलब क्या है। यदि आपके घर में कोई कोविड पेशेंट है तो सबसे पहली बात ये है, आपके लिए प्रोटोकॉल ये है कि वो पेशेंट के साथ साथ आप लोग भी घर में मास्क लगा के रहें, क्योंकि देखा ये जाता है कि जनरली हम अपने रूम में आ, मास्क लगा के नहीं रहते, कई बार हम अपना गेट भी खोल देते हैं या थोड़ा आगे पीछे भी मूवमेंट करते हैं, तो उससे जब हम बगैर मास्क के खांसते हैं तो वो एयर में आ, वायरस चला जाता है और फिर उस एयर के साथ दूसरे लोग भी इंटरेक्ट करते हैं तो दूसरे लोगों तक वो पहुंचता है। एक ये कंडीशंस है। दूसरी कंडीशन ये है कि जहाँ पे रेड जोन है, जहाँ पे एक जगह बहुत सारे यानी चार छः दस बीस लोग हैं एक डायामीटर में कोविड पॉजिटिव पेशेंट, तो उधर वो हवा में वायरस हो सकता है, तो उससे बचने की आवश्यकता है। तीसरा, कोई भीड़ भाड़ वाली यदि जगह है और आपको नहीं पता, और कई बार देखा ये जाता है कि जो ग्रुप है या भीड़ है वहाँ पे या तो लोग सभी मास्क भी नहीं लगाते और कई बार लोग मास्क को नोज़ के नीचे रखते हैं या ऊपर रखते हैं, या कई बार मास्क को वो ऊपर नीचे भी करते रहते हैं, तो उससे जब वो नॉर्मली ब्रीथ करते हैं, खांसते हैं, तो उस एयर में भी वायरस आ जाता है। तो भीड़ भाड़ वाली जगह से पहले आप बचने की कोशिश करें। यदि ना बच पाएँ तो आप आइदर द डबल मास्क लगाएं या एन नाइन्टी फाइव मास्क लगा सकते हैं, बट आपका मास्क प्रॉपरली फिट होना चाहिए, मतलब ऊपर नीचे स्पेस ना हो। दूसरा, आप मास्क के साथ खेलें ना, उसको ऊपर नीचे ना करें।
मास्क लगाने का मतलब है कि when you put a mask, एक बार आपने मास्क लगा दिया तो फिर आप उसको घर पे जाके रात को ही उतारें, या फिर बीच में यदि आप मास्क निकालते हैं तो आप जैसे बाथरूम में हैं तो मास्क को प्रॉपरली निकालें। पहले मास्क को निकालने से पहले या ऊपर नीचे करने से पहले प्रॉपर हैंड सैनिटाइज करें अच्छे से और उसके बाद मास्क के साथ डील करें। तो ये बात रही। जनरली हवा में वायरस वाली जो बात है वो ठीक नहीं है, साइंटिफिक करेक्ट नहीं है। हर जगह हर हवा में वायरस नहीं है। जो खुली जगह है जहाँ पे भीड़ भाड़ नहीं है वहाँ पे आप बैठ भी सकते हैं, वॉक भी कर सकते हैं और एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। लेकिन जहाँ पे भीड़ भाड़ वाली जगह है और लोग जनरली वहाँ पे मास्क नहीं लगा रहे, तो उधर उस एयर में या उस डायामीटर में, उस एरिया में कोविड नाइन्टीन जो वायरस है वो प्रेजेंट हो सकता है और वो आपको इन्फेक्टेड कर सकता है। तो हवा में वायरस वाला जो एक न्यूज़ है जो वायरल हो गया है, लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हैं और क्लिनिकल प्रैक्टिस में day to day at least 10 से 15 लोग डेली मेरे से ये क्वेश्चंस करते हैं। तो I hope you understand how to deal with that. और कोविड प्रोटोकॉल का अगेन I am requesting कि कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, मास्क लगाएं प्रॉपरली, हैंड सैनिटाइज करें और डिस्टेंस मेंटेन करें और वैक्सीन लगवाएं। That is a covid protocol जो आपको बचाएगा। और डरे ना, परेशान ना हो, घबराएं ना। Take care yourself. Thanks for watching.